जै मा काली मित्रो आपका हमारे चैनल मा काली मा दुर्गा शक्ती समबाद में स्वागत है मित्रो अगर आप हमारे चैनल पढ़ना ही है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए साथी नोटिफिकेशन बेल को भी प्रैस कीजिए जिसे हमारी आने वाली वीडियो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंध मिल जाए मित्रो आज का जो विशे है वो विशे ये है कि हनुमान चालीसा पढ़ने से आपको क्या-क्या लाप राप्त होता है जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हनुमान चालीसा स्वें सिद्ध चालीसा है यानि यह अपने आप में सिद्ध चालीसा है इसको सिद्ध करने के आवश्यक्ता नहीं होती इसके लिए केवल आपको इसका पठन करना होता है यानि आपको इसको पढ़ना होता है तो जो लोग हनुमान चालिसा पढ़ते हैं और जिनको नाकरत्मक उर्जा का प्रभाव होता है जिनको कोई संकट होता है कोई किसी भी प्रकार की कोई गलत उर्जा उनके साथ लग जाती है तो उसको भगाने का कारिय हनुमान जी स्वेम करते हैं और हनुमान चालिसा में ये बात लिखी हुई है कि बूत पिशाच निकट नहीं हावे महाबीर जब नाम सुनावे यानि जब आप हनुमान जी का नाम लेने लगते हैं तो नाकर्तमक उर्जा अपने आप आपको संभलीत करना चाहिए, जो भी आचा है, आप माघवती के उपासक है तब बी आपको हनुमान चालेसा का पार्ट जरूर करना चाहिए क्योंकि माद रुगा माकैली के साहिए जरूर चलते हैं और वीर लांगुर के रूप में चलते हैं जो इनकी जो सबसे समान्य पूजा करे जाती है हनुमान चलीसा का पार्ट तो ऐसे लोगों को जो देवी उपासक हैं उनको भी हनुमान ची की पूज़ा जरूर करने चाहिए बाकि जो लोग समाने व्एक्तिवी हैं जो ये नहीं जानते कि हमें पूझा पाट किस प्रकार करनी चाहिए तो उनको भी हनुमान चालिसा का पाट करना चाहिए और जो विध्यारती होते हैं उनको भी हनुमान चालिसा का पाट जरूर करना चाहिए जो लोग चाहते हैं हमारे घर में बरकत हो तो उनको भी हनुमान क पार्ट जुरूरर कें। और अगर जो रोगी व्यक्ति होते हैं उनको भी हनुमान 40 का पाट करना चाहिए इसा हमारा मानना है जब आप हनुमान 40 का पाट करते हैं तो हनुमान 40 का पाट करने से आपको बहुत सारे लाब होते हैं जो नित्य प्रती हनुमान 40 का पाट करते हैं उनको बहुत सारे लाब होते हैं अगर आप हनुमान 40 का पार्ट करते हैं नित्य प्रति पार्ट करते हैं तो नित्य पार्ट करने से आपके अंदर एक तो आत्म विश्वास की व्रद्धी होती है यानि जो आपका आत्म विश्वास का इस्तर है वो बढ़ जाता है और आपके अंदर जो पहले हीन बामना दी उसको हनुमान जी खतम क एक अकार्ण भै बना रहता है वे उनके अंदर नहीं रहता है यह निदर हो जाते हैं उनके अंदर आपी साहस बेरे बुरी नाकर्चमक्ष क्षक्तिएंगे आपको परेशान करती हैं ऊपर इबादा, भूँत, प्रेत, उनका प्रभाव आपके उपर बिलकुल नहीं पड़ता है, अगर कोई नाकरत्मक उर्जा भी होगी, तो वह आपके उपर कोई भी प्रभाव नहीं डाल सकती, आपके बराबर से निकल जाएगी, लेकिन आपको नहीं डरा अगर आपके जीवन में कोई बंधन लगे हुए हैं अगर आपके उपर किसी ने बंधन लगा रखा है आपके काम को बांध रखा है या आपके शरीर का बंधन कर रखा है तो वह बंधन भी हनुमान हनुमान चालीसा के पाट से स्वेम ही कटने लगता है इतना प्रभाव हनुमान चालीसा का होता है अगर आप किसी रोग से ग्रसत है आपको कोई बिमारी लगी हुई है तो ऐसे व्यक्तियों को भी नित्यप्रती हनुमान चालीसा का पाट करना चाहिए जैसे जैसे आप हनुम प्वधि लगी हुई है वह अपने आप स्वतही खत्म होने लगते है अगर आप हनुमां जी का ध्यान करते हैं हनुमांजी और बल बुधि होने लगते हैं तो आपके अंदर बल बढ़ने लगता है कि शारिरी ने आपके अूर्य की व्रद्ि होने लगता है आपको विद्या प्राप्त होने लगती है आपको ज्यान की प्राप्त को रहते हैं शुद्या सुहमनुमान vino हुती है अध्यात में ज्वाम बढ़ने लगता है था हनुमान चालिसा का प्रभाव होता है हनुमान चालिसा का पाठ करने से हमें सदबुद्धी प्राप्त होती है आप गलत कारियों से दूर होने लगते हैं आप गलत और सही में फर्क करने लगते हैं ऐसे बहुत सारे व्यक्ति होते हैं जो इस बात को नहीं जानते हैं कि क्या सही होता है, क्या गलत होता है तो ये अंदर आपको स्वतही पता लगने लगता है आपके अंदर स्वतही ये भाव जागरत हो जाते हैं कि ये चीज गलत है, ये चीज सही है तो ये हनुमान जी की पूजा का प्रभाव होता है हनुमान चालिसा का प्रभाव होता है कि आपको सद बुद्धी आती है सद बुद्धी कार्थ होता है कि आप सब अच्छा अच्छा कारिय करते हैं कोई भी बुरा कारिय नहीं करते किसी का बुरा नहीं करते पार्ट से आपके जीवन की जो आकस्मिक परिशानिया होती है यानि अचानक से जैसे आपके जीवन में कोई परिशानिया जाती है जैसे किसी का एक्सिडेंट हो जाता है या कोई ऐसी बीमारी से ग्रसित हो जाता है जिसका कोई इलाज नहीं होता तो ऐसी चीज़े आपके सा आपके साथ कोई भी आकस्मिक परिशानी नहीं आती है यह हनुमान जी की पूजा का प्रभाव होता है और जब आप हनुमान चाली सा का पाठ करने से आपकी जो मनुकामना है वो दिरे-दिरे करके पूरी होने लगती है। जैसे आपने कोई इच्छा मन में रखी हुई है तो इच्छा आपकी स्वतही पूरी होने लगती है अगर आपके पास उस इच्छा को पूरी करने का मार्ग भी नहीं है तो वो मार्ग भी स्वतही बनने लगता है जैसे कि आपकी कोई इच्छा है कोई धन से सम्मंदित इच् योगों अपने नित्य प्रति की पूझा में हनुमान शालीसा को अवश्य ही करना चाहिए और जितना हो सके अगर आप ज्यादा परेशान चल रहे हैं ज्यादा हो सके तो दो माला सीता राम की हनुमान चालीसा से पहले जरूर करें। अगर माला नहीं हैं तो कर माला से यानि उंगलियों पर 11-21 बार सीता राम का जाप अवश्य करें। क्योंकि बिना सीता राम के जाप के हनुमान जी अपनी पूजा नहीं लेना चाहते हैं। सबसे पहले यही कहते हैं कि मुझES से पहले आप शिर्ञाम की पूजा कीजेए जो मेरे अराद्य है उसके बाद ही मैं आपकी पूजा ग्रैंड करूँगा सबसे पहले आप शीतराम जी की पूजा करें उसके बाद हनुमान चालिसा का पाट करें मित्रो ये थी जानकारी आप सभी के लिए मा भग्वती से ये प्रातना करती है कि वह आपके बंडाऍटे बर्थी रहे आपकी सभी मनोकाम्नों को पूर्ण करती रहे आपके अपना पूर आशिरवात बना के रखिए तब तक के लिए जै महकाली जै महकाल